Hello everyone, welcome to GanitAnk बच्चों। कॉन्सेप्ट रिवीजन ये सीरीज हमारी चल रही है और आज वही चैप्टर जो जिसका आपको बहुत दिन से इंतजार था, कैलकुलस डिफरेंशिएशन, उस पर हम कॉन्सेप्ट रिवाइज करेंगे। और दोपहर 12 बजे, राइट, मोस्ट इंपॉर्टेंट 1000 क्वेश्चन की सीरीज में डिफरेंशिएशन स्टार्ट करेंगे। ठीक है, बहुत सारे बच्चे कह रहे थे कि सर डिफरेंशिएशन कब स्टार्ट होगा, कैलकुलस कब स्टार्ट होगा। बेटा आप लोग बहुत टाइम से इंतजार कर रहे थे इस चैप्टर का, आज से ये चैप्टर शुरू। ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट 1000 क्वेश्चंस में आज 12 बजे डिफरेंशिएशन के क्वेश्चंस हम मिलके सॉल्व करेंगे। ठीक है, जुड़ जाइएगा 12 बजे, याद रखिएगा। अच्छा, कितने क्वेश्चंस आते हैं इस चैप्टर के? सो इस चैप्टर के 3 क्वेश्चंस होते हैं MHTCET में। 3 क्वेश्चंस का ये टॉपिक है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बड़ा टॉपिक है। कौन कौन से कॉन्सेप्ट्स हमें रिवाइज करने चाहिए? स्टैंडर्ड डेरिवेटिव्स, चेन रूल या कंपोजिट फंक्शन का derivative, inverse function, logarithmic, parametric, implicit, और फिर सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव भी होता है, और फिर जुगाड़ बहुत सारे हैं इस चैप्टर में, कई सारे जुगाड़ है, है ना। तो आप देखते रहिए, मैं आपको जुगाड़ बताते रहूंगा। ठीक है, तो ये जो कॉन्सेप्ट रिवीजन सीरीज है बहुत बढ़िया सीरीज है, बहुत अच्छी सीरीज है। सारे कॉन्सेप्ट्स, सारे इंपॉर्टेंट जुगाड़ सब इसमें कवर हो जाएंगे 10-10 मिनट के अलग-अलग वीडियोस में। ठीक है, तो शुरू करें आज का। चलिए, तो एकदम बेसिक से स्टार्ट करेंगे डिफरेंशिएशन में। आप भी मेरे साथ-साथ लिखिए, बोलिए, है ना। अगर आपने लिस्ट नहीं बनाई हो तो लिस्ट बनाइए। सबसे पहले स्टैंडर्ड डेरिवेटिव देखेंगे, जैसे कि है ना, what is differentiation of a constant. तो कांस्टेंट का डेरिवेटिव क्या होता है? जीरो, चाहे कोई भी कांस्टेंट हो, राइट। तो वैसे ही differentiation of x, so differentiation of x is 1। बेटा differentiation of 1 by x, so differentiation of 1 by x is minus 1 by x square. ठीक है ना, ये एकदम बेसिक फॉर्मूला हमें पता है सर, फिर भी लिखवा रहा हूं मैं आपको। ठीक है, fourth, differentiation of x power n, तो x power n का डेरिवेटिव क्या है? N x power n minus 1। ठीक है बच्चों, ये फोर्थ नंबर का हमारा formula. Then fifth, what is derivative of root x. Root x मतलब x power half, आप ऊपर का ही फॉर्मूला लगा सकते हैं ना x power half के लिए। ये जो x power n है उसी को आप यूज कर सकते हैं x power half के लिए, और वो सॉल्व बार बार होता है, बार बार यूज करते हैं, इसलिए 1 बाय टू रूट एक्स है ना, इसको याद रख सकते हैं आप। ठीक है, आप एक n की जगह हाफ रखेंगे ना यहाँ पे ऊपर की फॉर्मूले में, इसी में, तो हमारा आंसर मिल जाएगा आपको half x power half minus one. ठीक है, उससे 1 बाय टू रूट एक्स आता है। तो डेरिवेटिव्स ये जो है हमारे बड़े काम के, हमको याद रखनी है लिस्ट। ठीक, then next sixth formula, Formula number six, differentiation of log x. So log x का बेस अगर e हो तो derivative is one by x, लेकिन अगर बेस कुछ और हो गया, है ना, अगर log x का डेरिवेटिव लेना है लेकिन बेस कुछ a आ गया है ना, a मतलब टेन आ गया, कुछ आ गया, तो इसका भी डेरिवेटिव वन बाय एक्स होगा, लेकिन नीचे में log a extra आएगा ना, याद रखिएगा ये बात, नीचे में क्या होगा, log a extra आएगा। Then eighth, differentiation of e power x exponential, तो e power x का डेरिवेटिव e power x ही होता है। Derivative of a power x, a power x का a power x क्या है, इनटू log a, ठीक है। मतलब आपको ये सारे फॉर्मूले याद रखने हैं। और मतलब बहुत बार हम क्या करते हैं, जब डेरिवेटिव और इंटीग्रेशन पढ़ लेते हैं ना, कंफ्यूजन में आ जाते हैं कि अरे क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, तो इसलिए एक बार फिर लिखिए, करिए, है ना, मेरे साथ साथ। अभी भी अगर आपने पेज नहीं निकाला तो पेज निकालिए और लिखिए आप फॉर्मूले ना, उससे बहुत अच्छा प्रैक्टिस होगा आपका। अब अगले डेरिवेटिव्स हैं हमारे, वो है trigonometric differentiation of sine. Sine का डेरिवेटिव क्या होता है बच्चों? यस, कॉस होता है, है ना। ये इसमें डेरिवेटिव में आते जो भी सी से स्टार्ट होने वाले फंक्शन है उसका आंसर निगेटिव, कॉस का minus sine. Then derivative of tan x, तो tan x का डेरिवेटिव क्या होता है बेटा? Yes, sec square x. Then derivative of cot x, cot x का डेरिवेटिव क्या है? तो माइनस कोसेक स्क्वायर एक्स, ठीक है। Fourteenth derivative of sec x, तो sec x का डेरिवेटिव क्या है बेटा? Sec x tan x. And fifteenth derivative of cosec x, cosec x c से चालू हो रहा है तो इसका डेरिवेटिव क्या होगा? Minus cosec x cot x, ठीक है। फिफ्टीन तक हो गया। Then next sixteenth derivative of inverse function देखेंगे अब। तो साइन इनवर्स एक्स का डेरिवेटिव क्या? तो one by root of one minus x square, है ना। सारे फॉर्मुलेज याद रखिए, ठीक है। Seventeenth derivative of cos inverse x, हाँ, सर हमको याद है, मुझे पता है, याद है आप लोगों को, लेकिन फिर भी है ना, यस सेम होता है, सिर्फ माइनस आता है यहाँ पे। Eighteenth derivative of tan inverse x, so tan inverse x का डेरिवेटिव है one by one plus x square, ठीक है। याद होने के बावजूद बार बार करेंगे और अच्छा होगा, ठीक है। Derivative of cot inverse x, next, so cot inverse x का है minus one upon one plus x square. Then twenty derivative of sec inverse x, sec inverse x का one by x root of x square minus one, ठीक है। And twenty one derivative of cosec inverse x, तो वो भी आंसर सेम होता है, राइट। कोसेक इनवर्स का जो आंसर है ओके, कोसेक इनवर्स एक्स का जो आंसर है वो सेम ही होता है और वो क्या है, सिर्फ minus, minus one upon x root of x square minus one, right. फॉर्मूले सबको याद होते हैं ना, इतने बेसिक्स तो, राइट। 22। एक और डिफरेंशिएशन जो मैं याद करने के लिए कहता हूँ, बहुत बार यूज हो जाएगा, एक्स पावर एक्स का derivative, right. X power x का derivative is x power x one plus log x, ठीक है, मतलब यूज हो जाएगा कहीं कहीं पे, राइट। वैसे तो इसको करने का कोई मेथड है। तो ये 22 बेसिक फॉर्मूलेज है जो हम सबको याद होने चाहिए, हम सबको पता होने चाहिए, राइट। एकदम हमारे उंगलियों पे होने चाहिए, किसी ने पूछ लिया तो इसमें गलती नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो these are 22 formulas. अब स्टैंडर्ड फार्मूला के बाद में हम देखते हैं रूल्स ऑफ डिफरेंशिएशन, मतलब जब भी हम डेरिवेटिव करेंगे तो what are our rules जो हम फॉलो करना चाहेंगे। तो पहला है कांस्टेंट रूल। कांस्टेंट रूल में ऐसा है कि जब भी मैं डिफरेंशिएट करूँ और अगर k इंटू सम फंक्शन आ रहा है तो k constant will be taken out, आप दूसरे फंक्शन को डेरिवेटिव करिए। हाँ, एग्जाम्पल दूं मैं आपको। एग्जाम्पल की बात ऐसी है कि अगर मैं आपको कहूँ derivative of let us say 5 sine x, तो 5 यहाँ कांस्टेंट है, हमें तो सिर्फ साइन को ही डिफरेंशिएट करना है, तो 5 will be taken out, ठीक है ना बच्चों। ओके, तो ये आंसर आ जाएगा 5 और साइन एक्स का डेरिवेटिव कॉस एक्स होगा। एकदम simple, yes, very very easy it is. Second, addition rule और सब्ट्रैक्शन रूल कह सकते हैं ना, एडिशन सब्ट्रैक्शन दोनों के लिए सेम ही होगा। सो, अगर मैं दो फंक्शन के एडिशन की बात कर रहा हूँ ना, u plus we का, तो इट इज इक्वल टू आप पहले u को डिफरेंशिएट करो और प्लस फिर बाद में v को डिफरेंशिएट करो। अगेन अगर आप एग्जाम्पल देखना चाहते हो तो कभी अगर मैंने कहा differentiation of sine x plus log x, तो sine x plus log x का डायरेक्ट आंसर नहीं है बच्चों हमारे पास, तो हम क्या करेंगे, पहले साइन को डिफरेंशिएट करेंगे प्लस, सब पता है हमें बेसिक सही है बट फिर भी रिवाइज करा दूं मैं आपको, राइट। तो साइन का डेरिवेटिव क्या, कॉस और लॉग का वन बाय एक्स। जब मैंने कोई बेस नहीं लिखा हो ना तो हमेशा हम ई पकड़ते हैं, ठीक है, ये भी बहुत अच्छी बात है, इंपॉर्टेंट बात है। समझ गए addition rule subtraction rule, minus में भी सेम ही होगा। थर्ड रूल होता है प्रोडक्ट रूल, ये बहुत काम के रूल्स है, अगले दो है प्रोडक्ट और कोशेंट, है ना। तो प्रोडक्ट रूल जिसको हम यूवी रूल भी कहते हैं, ठीक है, यूवी रूल भी कहते हैं डिफरेंशिएशन का। तो ये क्या कहता है मुझे, ये बहुत अच्छा रूल है। जब भी दो फंक्शन मल्टीप्लिकेशन में आते हैं तो इनका डेरिवेटिव कैसे लिया जाता है, यूवी रूल। तो आप कहते हो है ना, पहले को डिफरेंशिएट करो यू को और v वैसा ही रखो, एक बार में एक को ही डिफरेंशिएट करिए, इस बार u वैसे रहेगा और v का डिफरेंशिएशन करेंगे, राइट। आप देख रहे हो क्या हो रहा है यूवी रूल में, एक का डेरिवेटिव दूसरा वैसा ही, बीच में प्लस, फिर पहला वैसा ही और दूसरे का डेरिवेटिव। सर एक एग्जाम्पल लेके देखो ना। हाँ बेटा देखो, डिफरेंशिएशन ऑफ, अगर मैंने कहा sine x into log x, दिख रहा है आपको कि दो फंक्शन मल्टीप्लिकेशन में आए हैं तो यहाँ यूवी रूल लगेगा। तो ये कहता है डिफरेंशिएट किसी भी एक को, तो हम साइन को डेरिवेटिव करेंगे, ओके, और लॉग वैसे ही रखेंगे, दूर रख देता हूँ लॉग को वैसे ही, प्लस अगले बार में साइन वैसे ही रहेगा और डिफरेंशिएट करेंगे हम लॉग को, ठीक है, तो ये आंसर आ जाएगा साइन का डेरिवेटिव कॉस, तो cos x into log x plus sine x, log का डेरिवेटिव क्या, वन बाय एक्स, राइट। तो ये हमारा आंसर आ जाएगा। कभी कभी हम इसको सिंप्लीफाई भी करेंगे, राइट। तो यहाँ पे हमें समझ में आ गया कि क्या करना है, एक बार में एक ही derivative, this is UV rule of differentiation, right. Next एक फोर्थ रूल जो है ये भी बहुत काम का है, जिसे हम कोशेंट रूल कहते हैं, है ना, U by V rule, right, U by V rule. तो यहाँ पे क्या है कि अगर मैं कहूँ कि मुझे डिफरेंशिएशन करना है, लेकिन क्या है डिनोमिनेटर में, मतलब न्यूमरेटर डिनोमिनेटर के फॉर्म में आया, you by we के फॉर्म में आया। सबसे पहला काम क्या करना है पता है आपको, यहाँ पे जो भी डिनोमिनेटर में ना उसका स्क्वायर कर लीजिए, सबसे पहला काम है ना, पहले डिनोमिनेटर का स्क्वायर कर लीजिए। अब जैसे यूवी करते थे वैसे ही यू का डिफरेंशिएशन, ओके, we वैसे ही, बीच में माइनस आता है बस प्लस की जगह, इस बार यू वैसे ही और वी का डिफरेंशिएशन, राइट। जैसे हमने प्रोडक्ट रूल में किया था वैसे ही, लेकिन बीच में माइनस आ गया बस। तो पहला चीज है नीचे का स्क्वायर करेंगे और ऊपर में क्या, u का डेरिवेटिव v वैसे ही, फिर बाद में v का डेरिवेटिव u वैसे ही और बीच में minus. Again let us see with an example. So अगर मैंने आपको कहा x बाय साइन x कह दिया ना, कुछ ऐसे कह दिया, तो x बाय साइन x का डेरिवेटिव क्या होगा, तो सबसे पहले नीचे क्या है, साइन x है, तो साइन x का स्क्वायर आप नीचे लिखेंगे। पहला स्टेप हमेशा यही रहेगा आपका। और अब ऊपर में क्या होगा, पहले x का डेरिवेटिव, राइट, x का डेरिवेटिव साइन x वैसे, न्यूमरेटर का डेरिवेटिव होगा, बीच में माइनस x वैसे ही, और डिफरेंशिएशन होगा साइन का। समझ रहे हो स्टेप्स? ओके, अब x का डेरिवेटिव क्या हुआ, one into sine x minus x into cos x divide by sine square x. और सिंप्लीफाई हो रहा है नहीं हो रहा है वो बात की बात है, बट हमें रूल इस तरह लगाना है, क्वोशेंट रूल, राइट। जिन बच्चों को एकदम बेसिक भी नहीं पता ना, उनके लिए सीरीज बहुत ही अच्छी है, और जिन्हें पता है उनके लिए अच्छा रिवीजन नहीं है, राइट। तो सारे रूल्स यहाँ रिवाइज हो रहे हैं, ठीक है। अच्छा, आज जब हम पंद्रह क्वेश्चंस करेंगे तो हमारे मोस्टली क्वेश्चंस जो हम सॉल्व करने वाले हैं बारह बजे, वो कंपोजिट फंक्शंस वाले होने वाले हैं। तो विल रिवाइज कंपोजिट फंक्शंस के फॉर्मूले। सबसे पहले what is a composite function? बेटा कंपोजिट फंक्शन क्या होता है? तो फंक्शन के अंदर फंक्शन, जैसे साइन ऑफ लॉग एक्स है ना, और अगर मैंने कहा sine x into log x, देखो दोनों अलग अलग है, ये दो फंक्शंस का multiplication, but this is a composite function. ये क्या है? क्योंकि कंपोजिट है, क्यों बोल रहा हूं मैं? क्योंकि साइन ऑफ एक्स नहीं है, साइन ऑफ लॉग एक्स हो गया, राइट। वैसे ही कभी कभी ऐसा भी हो सकता है कि लॉग ऑफ एक्स की जगह पे लॉग ऑफ कॉस एक्स हो गया, तो ये भी क्या है, कंपोजिट फंक्शन है। तो आप समझ रहे हो कंपोजिट का मतलब क्या, फंक्शन के अंदर फंक्शन, राइट, फंक्शन के अंदर फंक्शन। तो अब इनका डेरिवेटिव कैसे करेंगे सर हम, बताता हूं मैं आपको। तो कभी अगर आप देखो, कभी अगर मुझे कहा जाए साइन ऑफ लॉग एक्स बोला जाए ना, डिफरेंशिएशन करो साइन ऑफ लॉग एक्स का, तो इसको क्या करेंगे आप, पहले बाहर का फंक्शन कौन सा है, साइन, उसका डेरिवेटिव करेंगे। साइन का डेरिवेटिव क्या होगा, कॉस। लॉग एक्स को कुछ नहीं करना है और आगे फिर डिफरेंशिएट करो लॉग एक्स को, राइट। ऐसे हो जाएगा ये, है ना, स्टेप बाय स्टेप जाएँगे आप, हमेशा ध्यान रखिए। पहले बाहर का फंक्शन क्या है, साइन, तो उसका डेरिवेटिव लेंगे आप साइन का, ठीक है, और फिर अंदर के फंक्शन को डिफरेंशिएट करेंगे, and this gives me my answer cos of log x into one by x. तो इसको जनरलाइज भी किया बेटा अगर आपने, है ना, अगर आप, अगर आप जनरलाइज करना चाहो इसको तो ये इस तरह होगा कि साइन ऑफ लॉग एक्स कभी कुछ और आ सकता है, तो sine of f of x अगर है, एक्स जगह कुछ और है, तो आप कहोगे पहले साइन का derivative which is cos of f x into f का डेरिवेटिव, है ना, ऐसा होगा ये, ऐसे ही हुआ ना, साइन का डेरिवेटिव फिर इनटू जो फंक्शन अंदर था उसका डेरिवेटिव, एफ का डेरिवेटिव हम एफ डैश लिखते हैं। तो आप समझ रहे हो कंपोजिट को कैसे स्टेप बाय स्टेप लेके जाएँगे, पहले बाहर के फंक्शन का डिफरेंशिएशन, फिर उसके बाद मल्टीप्लाई करते हुए अंदर के फंक्शन का डेरिवेटिव। तो चलिए एक लिस्ट बनाते हैं, जैसे हम लोगों ने पहले बनाए थे फॉर्मूले इसकी, राइट, यहाँ पे भी लिस्ट बनाते हैं। तो यहाँ पे भी differentiation of f of x is nothing but f dash of x. Second, अगर मैं कहूँ differentiation of f of x का स्क्वायर, तो जैसे आप एक्स स्क्वायर का कर रहे थे, एक्स स्क्वायर का क्या होता था, टू एक्स होता था, तो इसका भी क्या होगा, two f of x into f dash of x. हमेशा वो जो अंदर का फंक्शन है ना कंपोजिट में जो आया हुआ है, उसका डेरिवेटिव अलग से करना पड़ेगा, ठीक है। अगर मैं कहूँ, देखो अच्छे से समझ लो, है ना, आपको ये लिस्ट बनाते बनाते सब चीजें समझ में आएगी। अगर मैंने one by f of x कहा तो बेटा वन बाय एक्स का डेरिवेटिव याद है आपको, yes, minus one by x square, तो इसका भी क्या होगा, minus one upon f of x का स्क्वायर, बस ये एक्स्ट्रा आएगा into f dash of x, क्योंकि कुछ और फंक्शन है, राइट, तो कोई और शक्ल है, यस सर, ठीक है। तो जनरलाइज अगर करना हो आपको तो differentiation of f of x power n, इसका डेरिवेटिव क्या होगा, तो वही n f of x power n minus one into f dash of x. समझ आ रहा है सबको? यस सर। अगर differentiation of root f of x करना हो मुझे तो इसका भी क्या होगा, जैसे रूट एक्स का होता था one by two root f of x into f dash of x, ठीक है ना बच्चों, एकदम सेम फॉर्मूले लिस्ट बना रहे हैं हम। सिक्स्थ, अगर मैं आपको कहूँ डिफरेंशिएशन ऑफ लॉग एक्स की जगह लॉग एफ ऑफ एक्स कर दिया, ठीक है, लॉग एक्स की जगह क्या कर दिया हमने, लॉग एफ ऑफ एक्स कर दिया, तो ये क्या होगा, लॉग का वन बाय एक्स होता है तो one by f of x into f dash of x, समझ रहे हैं, राइट। अगर बेस कुछ और हो गया लॉग में, जैसे हमने इसके पहले किया था, तो लॉग का बेस अगर इस बार कुछ ए हो गया तो आंसर क्या होगा, वन बाय एक्स जैसे होता था, लेकिन one by log a extra आएगा बेटा into f dash of x. समझ गए हम लोग? यस। अब तो अच्छे से समझ में आ रहा होगा लिस्ट जो बन रही है हमारी।
E power f of x का अगर डिफरेंशिएशन करना हो तो ई पावर एक्स का क्या था, ई पावर एक्स था, तो e power f of x का क्या होगा, e power f of x into f dash of x, correct. Ninth, differentiation of है ना a power f of x, a power f of x का क्या होगा बेटा, तो a power f of x log a, जैसे ए पावर एक्स का था, सिर्फ f dash of x extra आएगा, ठीक है। वही 22 फॉर्मूले हम वही लिस्ट बनाएँगे। बन रही है ना लिस्ट बेटा अच्छे से सबकी? यार स्माइल करिए, है ना, सॉल्व करते करते टेंशन बिल्कुल नहीं लेना है। अगर हमको समझ में आ रहा है तो भाई सॉल्व इजीली हो जाएगा हमारा। देन टेंथ, अगर मैं डिफरेंशिएशन ऑफ साइन की बात करूँ, है ना, साइन एफ ऑफ एक्स, तो साइन का डेरिवेटिव क्या होता है, कॉस, तो कॉस एफ ऑफ एक्स होगा into f dash of x, right. वैसे इलेवेंथ, अगर मैं कॉस की बात करूँ, है ना, कॉस एक्स के जगह कॉस एफ ऑफ एक्स, तो कॉस का डेरिवेटिव क्या था, minus sine f of x into f dash of x, correct. Twelfth, अगर मैं डिफरेंशिएशन ऑफ टैन की बात करूँ तो टैन एफ ऑफ एक्स, तो टैन का डेरिवेटिव क्या होगा, sec square f of x into f dash of x, right बेटा। तो सबको ध्यान में आ गया ना कैसे बनने वाली है लिस्ट ये, राइट। थर्टींथ, अगर मैं डिफरेंशिएशन कॉट का ले रहा हूँ तो कॉट का डेरिवेटिव क्या था बच्चों, माइनस कोसेक स्क्वायर, तो यहाँ पे भी क्या होगा, minus cosec square f of x into f dash of x, correct. वैसे फोर्टींथ, अगर मैं कहूँ डिफरेंशिएशन ऑफ सेक, तो सेक एफ ऑफ एक्स, तो हमें पता है सेक का डेरिवेटिव क्या है, सेक एक्स टैन एक्स, तो ये क्या होगा, sec f of x tan f of x, x की जगह पे कुछ और आ गया into f dash of x, सही है। फिफ्टींथ, अगर डिफरेंशिएशन ऑफ, सर अब तो बहुत इजी हो गया सर, सब समझ में आ गया, बस यही समझाना था, हम लिस्ट बनाते बनाते हमें बहुत अच्छे समझ में आ जाता है। तो माइनस कोसेक और कॉट, ठीक है, into f dash of x, और याद भी होने लग जाते हैं ना जब हम लिस्ट बार बार बनाते हैं। सिक्सटींथ, वैसे ही अगर हम इनवर्स फंक्शन की बात करें तो differentiation of sine inverse of x जगह पे एफ ऑफ एक्स आया, तो बेटा इसका आंसर भी क्या होगा, one by root of one minus f of x का square into f dash of x, ठीक है ना। फिर वो कॉस इनवर्स के लिए भी आप लिख सकते हो, है ना, कर सकते हो ना बेटा, कॉस इनवर्स का लिखेंगे तो d by d x of cos inverse of f of x, तो minus one upon root of one minus f of x का square into f dash of x. वैसे eighteenth, differentiation of tan inverse of f of x, so one upon one plus f of x का square into f dash of x, ऐसे हमारी लिस्ट बन जाएगी। सो बेटा समझ गए सारे फॉर्मूले इस कंपोजिट के, है ना, कंपोजिट का मतलब क्या होता है। तो आज हमने यही स्टैंडर्ड फॉर्मूलेज देखे, कंपोजिट फंक्शंस के डेरिवेटिव्स देखे, राइट, और इन्हीं पे हम क्वेश्चंस करेंगे दोपहर में 12 बजे, ठीक है। तो यार देखो बहुत सारे बच्चे कहेंगे सर मैं ये सब आता है, कोई बात नहीं, आता है तो रिवाइज करने में कोई दिक्कत नहीं है यार, आपको रिवीजन करना है कि नहीं, बस 30-40 दिन बचे हैं MHTCET 2022 को, राइट। तो यस, तो बार बार लिखते रहिए, सॉल्व करते रहिए, बारह बजे मिलिए, क्वेश्चंस करेंगे आज, ठीक है। तो आपका मोस्ट अवेटेड टॉपिक कैलकुलस का डिफरेंशिएशन आज स्टार्ट हो गया है। चलिए, तो keep smiling and stay connected. Thank you.